नमस्कार आप देख रहे हैं जे एक्स निउस 36 गड़ चलिए बढ़ते हैं आज की छोटी बड़ी खबरों की और पारा चापा थाना चापा द्वारा दिनांक 28 सार 24 को थाना चापा में रिपूर्ट दर्ज कराए कि इसका लड़कार संशाख मसीही रेलवे स्टेशन चापा से सफर के दुरान आरूपी जुगल की शोट साहू से मुलकात वबाचित के दुरान परती के लड़के शशांग को बोला कि मंतराले में मेरी जान पैचाने कुछ काम होगा तो बताना अभी पटवारी का वेकेंस निकला है नौकरी लगवा दूँगा इसके लिए 5 लाग लगेंगे जिस पे 5 लाग रुपे अभी देना होगा वे 5 लाग रुपे काम होने के बाद देना होगा तो प्रार्थी त्वारा आरोपी जुगल किशोर को 5 लाग रुपे कैश वर 5 लाग रुपे आर्टी जी एस के माधम से दिया किंतु पटवारी में प्रार्थी बेटे का चहर नहीं हुआ तब आरोपी जुगल किशोर ने अपना दिया हुआ पैसा 5 लाग मांगतो जुगल किशोर गूमने लगा तथा रुपे देने से अनाकानी करने लगा दोकदड़ी जैसे मामले को गंबीरता से लेते हुए श्री विवेक शुकला आईपैस पुलिस अधिक्षक जाजकिर्शापा के निर्देश में तौरत कारवाही करते हुए प्रकण आरोपी को जिला रायपर से घेरबंदी कर पकड़ा जिसको घटना के सम्मन में पूश्टाज करने पर राजस्विभाक में पटवारी के पत पर नोखरी लगाने के नाम से ठगी करना बताया जाने पत अरोपी के विरुद अप्राधारा सिदर का सबूत पाय जाने से विदिवत गिरफतार कर दिनांक 28 साल 2024 को नियाएक रिमान पर भीज़ा गया है उप्रुग्द कारभाई में नुरिक्षक डॉक्टर नरिश कुमार पटेल थाना प्रभारी चापा A.S.I. अरुन सिंग, मुकेश पांडे दिलिप सिंग, प्रधाना रक्षक विरिंद्र कुमार टंडन एबं थानाय स्टाफ का सरहाईनिय योगदान रहा